नमस्कार दोस्तों, आज बात करने वाला हूं trademark notice के बारे में। जब आपको examination report और इस प्रकार से नोटिस मिलता है trademark की एप्लीकेशन का रिजेक्शन के लिए या रिफ्यूज़ के लिए, जब आपकी trademark एप्लीकेशन को रिफ्यूज़ कर देते हैं। देख सकते हैं ये है trademark examination report. क्यों कर देते हैं रिफ्यूज़, चलिए समझेंगे। और इस तरह का नोटिस आए तो कैसे रिप्लाई बनाएंगे, मेरे पास एक रिप्लाई फॉर्मेट भी है। बहुत कुछ सीखने को आपको मिलेगा इस वीडियो के अंदर, डिटेल में समझेंगे स्टेप बाय स्टेप। उससे पहले बताना चाहूँगा, जो भी भाई बंधु मेरे चैनल पे पहली बार हैं, इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, जिन्होंने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पे भी क्लिक कर लीजिए ताकि इस तरह का content आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, जब भी आप trademark अप्लाई कर देते हैं तो ऑफिसर आपकी रिपोर्ट को, मतलब trademark एप्लीकेशन को देखता है और उसके बाद उसकी examination करता है। कोई क्वेरी होती है तो वो क्वेरी लगाते हैं, इस प्रकार से वो examination report लगाते हैं। देख सकते हैं यह है examination report, ये एक तरह से नोटिस ही होता है समझो, जहाँ पे अगर कोई कमी होगी तो आपके एप्लीकेशन को रिफ्यूज कर देंगे। इस केस में भी यही हुआ है। देखो यहाँ पे बोलते हैं कि ऑब्जेक्शन रेज किया गया है अंडर सेक्शन 11 सब सेक्शन 1 के अंदर trademark एक्ट 1999 के अंदर, मतलब trademark एक्ट में सेक्शन 11 सब सेक्शन 1 के अंदर आपके एप्लीकेशन का ऑब्जेक्शन लगा है और आपकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया है। तो सबसे पहले तो ये समझना होगा कि सेक्शन 11 सब सेक्शन 1 क्या बोलता है। तो दोस्तों सेक्शन 11 और सब सेक्शन 1 के बारे में समझते हैं, जो कि ये बोलता है कि रिलेटिव ग्राउंड्स के बारे में बोलता है। जब आपका रजिस्ट्रेशन रिफ्यूज़ किया जाएगा उससे रिलेटिव ग्राउंड क्या होगा, ठीक है। एप्लीकेशन रिफ्यूज़ करने के लिए रिलेटिव ग्राउंड्स है इसके अंदर। यहाँ पे बोलते हैं कि सेक्शन 12 के अंदर, सेक्शन 12 में trademarkregistration नहीं हो सकता, ये trademark रजिस्टर्ड नहीं हो सकता इन कारणों की वजह से। पहला है, पहले कारण बोलते हैं कि अगर ये पाया जाता है कि उसकी आइडेंटिटी पहले किसी ने trademark फाइल किया है उससे मैच होता है, मतलब जो भी आपने trademark फाइल किया वो किसी और ने उस नेम से फाइल कर रखा है या उस सिमिलर नेम से फाइल कर रखा है, नाम मिलता जुलता है और सेम गुड्स एंड सर्विसेज या बोले तो सेम क्लास के अंदर आपने फाइल किया है, तो उस केस में आपका रजिस्ट्रेशन रिफ्यूज्ड हो जाएगा। दूसरा, दूसरे में बोलते हैं कि अगर सिमिलर trademark है, सिमिलर गुड्स एंड सर्विसेज के लिए आप अप्लाई कर रहे हो जब पहले किसी ने अप्लाई किया है, तो जनता के अंदर एक भ्रम की संभावना होगी, उसकी वजह से आपका यहाँ पे trademark registration रिफ्यूज्ड कर दिया जाएगा।
ठीक है, मतलब सेक्शन 11 का ग्राउंड ये है कि भाई पहले किसी ने अप्लाई कर रखा है सेम क्लास के अंदर, उस क्लास में अगर आप अप्लाई करते हो तो आपका रजिस्ट्रेशन रिफ्यूज्ड हो जाएगा अगर नाम मिलता जुलता हो तो। क्योंकि देखो यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, ये एप्लीकेशन फाइल किया गया है और यहाँ पे examination report भी लगाई है इन्होंने। ये बोलते हैं कि आप इस ट्रेड नेम से ले रहे हो, लेकिन ये ट्रेड नेम इससे मिलता जुलता है, सेम नहीं है, एग्जैक्ट मैच नहीं हो रहा है, लेकिन मिलता जुलता है, स्टार्टिंग के वर्ड्स मिलता जुलता है, इसके वजह से ऑब्जेक्शन लगा दिया इन्होंने। अब यहाँ पे आप ग्राउंड रख सकते हो कि भाई नेम जो है वो सेम नहीं है, नेम मिलता जुलता है बट डिफरेंट है, हालांकि क्लास सेम है जहाँ पे गुड्स एंड सर्विसेज सेम है। और ये भी देखना होगा कि ये जो नेम यूज़ कर रहा है वो कब से यूज़ कर रहा है और आप जो नेम यूज़ कर रहे हो वो कब से यूज़ कर रहे हो। अगर आप इससे पहले से नेम यूज़ कर रहे हो वही नेम, तो उसकी इनवॉइस की कॉपी, उसके सेल बिल की कॉपी, परचेज बिल की कॉपी लगा सकते हो। फिर उसके बाद आपकी हेयरिंग फिक्स होगी और फिर हेयरिंग पे जाके आपका ये क्लियर होगा। तो इसके लिए तो आपको एक प्रॉपर रिप्लाई बनाना पड़ेगा। देखो ये है रिप्लाई का फॉर्मेट, इस प्रकार से देखो यहाँ पे बना रखा है मैंने। बेसिक सा फॉर्मेट है, हर पार्टी का केस अलग होता है, हर क्लाइंट का केस अलग होता है, सब में सेम फॉर्मेट अप्लाई नहीं होगा। इसमें आपको trademark एक्ट की नॉलेज होनी चाहिए अच्छी, तभी आप प्रोफेशनल तरीके से बना सकते हो। नहीं आता है तो खुद से मत करना, चाहो तो आप हमारी Paid Services भी ले सकते हो trademarknotice के रिप्लाई के लिए, जो examination रिप्लाई होता है या हेयरिंग जो होती है उसके लिए, ठीक है। सो देखो यहाँ पे सबसे पहले तो बेसिक डिटेल जाती है, फिर उसके बाद सब्जेक्ट देना होता है, जो भी उसने एप्लीकेशन में या examination report में ऑब्जेक्शन लगाया है वो आप सब्जेक्ट लाइन में डाल सकते हो। फिर यहाँ पे आपको एप्लीकेशन के बारे में और ऑब्जेक्शन के बारे में लिख सकते हो। फिर एक्नॉलेजमेंट ऑफ ऑब्जेक्शन होता है, जो ऑब्जेक्शन लगाया उसकी एक्नॉलेजमेंट करते हो, रिक्वेस्ट करते हो डिटेल इन्फॉर्मेशन की, डिटेल एनालिसिस ऑब्जेक्शन के लिए रिक्वेस्ट करते हो। फिर अपना सपोर्टिंग documents की सबमिशन देते हो इस पैरे के अंदर, हेयरिंग की रिक्वेस्ट करते हो, ठीक है। फिर लास्ट में अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स को देके ये एप्लीकेशन, ये जो रिप्लाई है वो रेडी हो जाती है, ठीक है। अगर आप इस रिप्लाई फॉर्मेट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी ये फॉर्मेट मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। सो, इस प्रकार से तो रिप्लाई बनाना है और फिर रिप्लाई बनाने के बाद आपको रिप्लाई देखो भेजने के दो मेथड हैं। आप या तो ऑनलाइन जाके trademark पोर्टल पे जाके कंप्रेसिव ई फाइलिंग सर्विस में जाके दे सकते हो। दूसरा मेथड यह है कि इनकी एक मेल आईडी है, इस मेल आईडी पे ईमेल कर सकते हो। सब्जेक्ट लाइन में आपको लिखना है रिप्लाई टू examination report, ठीक है, और उसी मेल से करना है जो मेल आपकी trademark पोर्टल पे रजिस्टर्ड हो, ठीक है। तो इस प्रकार से आप रिप्लाई दे सकते हो। वीडियो कैसे लगी ज़रूर बताएं। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।